बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पढ़ने जा रहे हैं Stereochemistry के बारे में। तो सबसे पहले हम डिस्कस करते हैं कि Stereochemistry होती क्या है। तो Stereochemistry जो है वो केमिस्ट्री की एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम पढ़ते हैं एटम्स या मॉलिक्यूल्स के थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर को, या हम कह सकते हैं कि एटम्स और मॉलिक्यूल्स की थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट को, ठीक है। और जो थ्री डायमेंशनल उनकी अरेंजमेंट होती है उसका इफ़ेक्ट क्या होता है केमिकल रिएक्शंस पे, इसको हम कहते हैं Stereochemistry, ठीक है। दोबारा हम बात करते हैं, it is defined as a branch of chemistry concerned with three dimensional arrangement of atoms and molecules and the effect of this. This का मतलब है कि थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट का इफेक्ट पढ़ रहे हैं हम ऑन केमिकल रिएक्शंस, ठीक है। तो इसको हम कहते हैं Stereochemistry. अब अगर हम बात करें कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स की जो यूज होती यूज़ होती हैं Stereochemistry में, तो हमारे पास ना मोस्टली हमने बहुत सारी टाइप्स पढ़ी हैं आइसोमर्स की, लेकिन Stereochemistry की लिहाज से अगर हम देखें तो हमारे पास two types of isomers present होती हैं, जिनमें पहली टाइप जो है वो है Stereoisomers और दूसरी टाइप जो है हमारे पास वो है Constitutional Isomers, ठीक है। तो पहली टाइप हम पहले पढ़ते हैं Stereoisomers. Stereoisomers क्या होते हैं? ऐसे आइसोमर्स जिनका कंपोजिशन तो सेम होती है लेकिन उनकी जो ओरिएंटेशन होती है उनके डिफरेंट पार्ट्स की स्पेस में वो डिफरेंट होती है। इसका क्या मतलब है कि आपको पेज पर लिखे हुए एक जैसे लगेंगे, आपको पता लगेगा इसमें एच इतने हैं, इसमें कार्बन इतने हैं, इसमें ब्रोमीन इतने हैं, लेकिन जब आप उनको स्पेस में देखेंगे, उनको ओरिएंटेशन उनकी देखेंगे, स्पेस में देखेंगे तो आपको वो डिफरेंट लगेगी, ठीक है। मतलब सेम मॉलिक्यूल्स तो आपको लिखने में सेम लग रहे होंगे, पेज पे आप बना रहे हैं आपको सेम लग रहे हैं, लेकिन जब आप उन मॉलिक्यूल्स को स्पेस में देखेंगे, उनकी ओरिएंटेशन को स्पेस में देखेंगे उनके पार्ट्स की, तो आपको वो एक दूसरे से सेम नहीं लगेंगे बल्कि एक दूसरे से डिफरेंट लगेंगे। होप सो आपको थोड़ी थोड़ी समझ आई होगी। बाकी हम Stereoisomers की आगे दो टाइप्स हैं, ठीक है, आपने कंफ्यूज नहीं होना। मैं कह रही हूँ कि Stereoisomers जो हैं वो एक टाइप है Stereochemistry की और Constitutional Isomers, ये दो टाइप्स हैं। Stereoisomers के आगे से दो टाइप्स हैं जिनमें हम कहते हैं Enantiomers और Diastereomers. Enantiomers क्या होते हैं कि ऐसे आइसोमर्स जो एक दूसरे के मिरर इमेज हों, ठीक है। आपने कभी नोट किया होगा कि जब हम मिरर में अपने आप को देखते हैं तो हमारा लेफ्ट मिरर में हमें राइट नज़र आ रहा होता है और राइट जो है वो लेफ्ट, मतलब कि अपोजिट इमेज होती है। जैसे अगर हम, मैं आपको दिखाती हूँ, अगर ये हमारे पास दो हैंड्स हैं, दो हैंड्स हैं तो इनमें से जब आप मिरर में देखेंगे ना ये वाला हैंड तो ये इस तरह का नज़र आएगा, और आप ये वाला हैंड देखेंगे तो ये इस तरह का नज़र आएगा, ठीक है। तो मतलब कि अगर हम अपने हैंड्स को कहें तो ये भी आइसोमर्स हैं, मतलब एक दिखने में आपको बिल्कुल एक जैसे हैं, लेकिन आप नोटिस करेंगे कि हमारा जो राइट हैंड का ग्लव है वो कभी भी लेफ्ट हैंड में फिट नहीं आता। सेम केस हमारे जो है वो फीट के साथ होता है। अगर हम एक पाँव का जो सॉक्स है वो दूसरे में पहनना चाहें तो वो फिट नहीं होता कभी भी। क्यों? क्योंकि हमें ये दिख रहे होते हैं कि सेम है, लेकिन ये सेम नहीं होते, ठीक है। ये सुपर इम्पॉसिबल नहीं होते। सुपर इम्पॉसिबल का मतलब होता है कि जैसे एक चीज़ जो है वो दूसरे पे फिट आ जाए। अब अगर हम हाथों की बात करें तो ये एक हाथ है, ये दूसरे पे फिट आ रहा है? नहीं आ सकता, क्योंकि इसका थंब इस तरफ आ रहा है, इसका इस तरफ आ रहा है, यानी कि एक दूसरे के हम इस तरह जोड़ें तो एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन हम ऐसे देखें तो ये एक दूसरे के ऊपर नहीं आ सकते। तो ये होते हैं कि नॉन सुपर इम्पॉसिबल इनको हम कहते हैं, ठीक है। तो हमने क्या पढ़ा कि इनांशियोमर्स जो हैं वो ऐसे आइसोमर्स होते हैं जो मिरर इमेजेस होती हैं एक दूसरे की। मिरर इमेज यानी कि यहाँ पर जो चीज़ें लेफ्ट पे लगी होंगी आपको वो राइट पे नज़र आ रही होंगी, और जो राइट पे होंगी वो लेफ्ट पे। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स जो एक दूसरे की मिरर इमेज हों, ऐसे आइसोमर्स जो एक दूसरे की मिरर इमेज हों, उन्हें हम कहते हैं Enantiomers, ठीक है। तो Enantiomers जो हैं वो क्या होता है उनमें, अब दिखने में तो हमें एक जैसे लग रहे हैं, लेकिन क्या है उनकी मिरर इमेजेस डिफरेंट हैं, यानी कि उनकी डायरेक्शन जो है, ठीक है, डायरेक्शन जो है ऑप्टिकल रोटेशन में वो चेंज है, ठीक है। और ये क्या होता है, Enantiomers जो हैं वो कभी भी एक दूसरे के ऊपर फिट नहीं आते। जैसे मैंने अभी आपको हैंड्स की एग्जांपल दी, Enantiomers जो है वो कभी भी एक दूसरे के ऊपर फिट नहीं आते। क्यों? क्योंकि ये नॉन सुपर इम्पॉसिबल होती है। मिरर इमेज है ना, मिरर इमेज में जो चीज़ें यहाँ पर लेफ्ट पे हैं वो यहाँ पर राइट में है, जो यहाँ पर राइट में है यहाँ पर लेफ्ट में। तो इस वजह से ये एक दूसरे के ऊपर फिट नहीं। अब आप इस मॉलिक्यूल को उठाकर इसके ऊपर अगर रखें तो फिट आएगा? नहीं आएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पर ब्रोमीन जो है वो लेफ्ट पे है, प्रेजेंट है, और यहाँ पर ब्रोमीन जो है वो राइट पर है। अगर आप इसको उठा के ऊपर रख भी दें तो ये सिमिलर जो है मॉलिक्यूल नहीं बनेगा, ये इम्पॉसिबल नहीं बनेगा, ठीक है। तो हमने इसको क्या कहा कि ये non super imposable mirror image है। मिरर इमेज क्यों है? क्योंकि यहाँ वाली चीज़ें लेफ्ट और राइट, मतलब इसमें फ़र्क आ रहा है, ठीक है। तो नेक्स्ट टाइप हम पढ़ते हैं Stereoisomers की, जो हमारे पास है Diastereomers. Diastereomers क्या होते हैं? ये नॉन मिरर इमेजेस होती हैं, ठीक है, यानी कि मिरर इमेज नहीं होती। जैसे हम कह रहे हैं ना कि लेफ्ट राइट का प्रॉब्लम है, इसमें लेफ्ट राइट का प्रॉब्लम नहीं होता, बल्कि ये जो है वो नॉन मिरर इमेजेस कहलाती हैं और नॉन आइडेंटिकल Stereoisomers होते हैं। कैसे हम इनको कह सकते हैं कि नॉन आइडेंटिकल, मतलब कि ये सेम नहीं होते। अब इनमें डिफरेंट क्या है? अगर आप ये देखें एग्जाम्पल में तो आप सोचेंगे कि ऊपर भी क्लोरीन लगा हुआ है, नीचे ब्रोमीन, इसमें भी क्लोरीन लगा हुआ है, नीचे ब्रोमीन, तो इसमें डिफरेंस क्या है? इसमें जो डिफरेंस आपने देखना है वो आपको ये बॉन्ड नज़र आ रहा होगा, जो इस टाइप का बॉन्ड होता है ना, जो ये फिल है, थोड़ा सा थिक है ऊपर से और फिल है, इसको हम कहते हैं वेज बॉन्ड। और वेज बॉन्ड ऐसा बॉन्ड होता है जो आपको बता रहा होता है कि ये जो मॉलिक्यूल है, यानी ये जो क्लोरीन का मॉलिक्यूल है, ये फ्रंट ऑफ the page पे अटैच है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर कार्बन, यहाँ पर कार्बन हमारे पास प्रेजेंट है और ये कार्बन के सामने है, ठीक है। फ़र्ज़ करें ये एक कार्बन का मॉलिक्यूल है, ठीक है, कार्बन का मॉलिक्यूल है। अब ये कार्बन के मॉलिक्यूल की बैक साइड है, ये कार्बन के मॉलिक्यूल की जो है वो फ्रंट साइड है ये वाली, और ये राइट और ये वाली साइड लेफ्ट। अब अगर हमने कोई मॉलिक्यूल दिखाना है, हम इसको सी सी और इस तरह इस तरह इस तरह इस तरह करके मतलब शो करा देते हैं, लेकिन वो हमें डायरेक्शन नहीं बता रहा होता कि किस जगह पर है। अब आप देखें, कार्बन हमारे पास ये है, ये हमारे पास कार्बन है और हम बता रहे हैं कि कार्बन के फ्रंट पे है, कार्बन का फेस इधर को है, चलें इधर को, कार्बन का फेस इधर को है तो मतलब ये इसका फ्रंट है, तो जो मॉलिक्यूल क्लोरीन का प्रेजेंट है वो इस जगह पर है, ठीक है। तो वेज बॉन्ड का क्या मतलब है कि जो एटम प्रेजेंट है वो इन फ्रंट ऑफ पेज है, यानी कि फॉरवर्ड है, कार्बन के सामने है, ठीक है। और ये जो दूसरी टाइप आपको नज़र आ रही है इसको हम कहते हैं हैच्ड बॉन्ड, ठीक है। ये जो डैशेस डैशेस से लगी हुई हैं इसको हम कहते हैं हैच्ड बॉन्ड। इसका क्या मतलब होता है कि जो मॉलिक्यूल अटैच है वो बिहाइंड द पेज है या बिहाइंड द आइटम है। अब देखें, हमने वही एग्जांपल दोबारा लेते हैं, ये हमारे पास कार्बन का मॉलिक्यूल है, ये इसकी फ्रंट साइड है, ठीक है, और ये इसकी है बैक साइड, तो मतलब पीछे प्रेजेंट है कार्बन, इसके कार्बन के पीछे वाली साइड पे प्रेजेंट है, ठीक है। तो ऐसे ऐसा आइटम जो कार्बन के पीछे वाली साइड पे प्रेजेंट है उसके साथ जो बॉन्ड होता है उसको हम हैच्ड बॉन्ड कहते हैं, क्योंकि हम उसको डॉटेड लाइन में शो करते हैं। हम ज़ाहिर है पेज पर हम थ्री डायमेंशनल एटम्स या मॉलिक्यूल्स को शो नहीं कर सकते, और Stereochemistry बेसिकली हमें यही बताती है कि हम कैसे जो है उनको कैसे पता लगाएं कि मतलब थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट कैसी होगी। तो इसीलिए Stereochemistry ने हमें बताया कि जो थ्री डायमेंशनल हम स्पेस में मॉलिक्यूल्स को देखते हैं उनको हम पेज पर ड्रॉ कैसे करें। तो उसने हमें बताया कि वेज बॉन्ड से हम बता सकते हैं कि जो मॉलिक्यूल है वो फ्रंट ऑफ फ्रंट है, फ्रंट पे है कार्बन के, और हैच बॉन्ड जो बताता है वो है बिहाइंड द पेज, ठीक है। तो अभी तक हमने क्या पढ़ा, हम थोड़ा सा इसको दोबारा रिवाइज करते हैं। हमने कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स पढ़ी, हमने आइसोमर्स की टाइप्स पढ़ी, जिनमें हमने कहा कि दो टाइप्स होती हैं Stereochemistry की बेस पे, Stereoisomers और Constitutional Isomers. Stereoisomers के आगे दो टाइप्स हैं जिनमें हमने कहा Enantiomers और Diastereomers. अब नेक्स्ट हम देखते हैं कुछ की पॉइंट्स अबाउट Stereoisomers, ठीक है। Stereoisomers के बारे में हम कुछ की पॉइंट्स देख रहे हैं। तो हम कहें पहला की पॉइंट जो है वो है Stereoisomers जो होते हैं इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़, इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज़ और इनकी बायोलॉजिकल प्रॉपर्टीज़ जो हैं वो एक दूसरे से डिफरेंट होती हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हम देख सकते हैं कि जो हमारे पास सिस और ट्रांस आइसोमर्स होते हैं ब्यूटेन डायोइक एसिड के या फिर किसी भी चीज़ के, हम एक एग्जांपल ले रहे हैं यहाँ पर ब्यूटेन डायोइक एसिड की कि जो सिस और ट्रांस आइसोमर्स होते हैं butane di butene sorry butene dioic acid की, वो डिफरेंट होते हैं। और उनका फार्मूला देखें, मॉलिक्यूलर फार्मूला आप देखेंगे ना, आप कहेंगे नहीं ये तो सेम है, लेकिन जब आप इनका स्ट्रक्चरल फार्मूला देखेंगे तो आप कहेंगे कि हाँ ये डिफरेंट है, क्योंकि ये सिस और ट्रांस है और सिस और ट्रांस में आपको पता है कि क्या डिफरेंस होता है, हम इसको आगे डिस्कस करते हैं। इनकी स्पेस के अंदर जो अरेंजमेंट होती है वो डिफरेंट होती है, जैसे कि वो नज़र आ रहे होते हैं वो वैसी नहीं होती। और फिर जाहिर है इनकी प्रॉपर्टीज, सिस की प्रॉपर्टीज़ और होंगी और ट्रांस की प्रॉपर्टीज़ और होंगी। अगर हम इनका मॉलिक्यूलर फार्मूला देखें तो आप देख सकते हैं यहाँ पर सी डबल बॉन्ड सी, दोनों के साथ एक एच प्रेजेंट है, हमने यहाँ पर एच लगा दिया, यहाँ पर सी डबल ओ एच और यहाँ पर भी सी डबल ओ एच। ये हो गया इसका मॉलिक्यूलर फार्मूला, ठीक है। तो मॉलिक्यूलर फार्मूला इस मॉलिक्यूल के लिए भी सेम है और इस मॉलिक्यूल के लिए भी सेम है। अब जब हम देखते हैं इनकी अरेंजमेंट, ये हमारे पास है सी, ये एच, ये सी डबल ओ एच, ठीक है, और ये double bond C, C double O H और ये एच, मतलब कि ये सेम बन गया यही चीज़। अब देखें इसमें हाइड्रोजन जो है वो इधर प्रेजेंट नहीं है, अगर इधर प्रेजेंट होता तो हम कहते हैं ये सिस है, यहाँ पर प्रेजेंट है नीचे इसके ऑपोजिट साइड पे, ठीक है, तो इसको हम कहते हैं ट्रांस। इसके ऑपोजिट साइड पर प्रेजेंट होगा तो हम कहेंगे ट्रांस, तो यहाँ पर ये ट्रांस आइसोमर हमारे पास प्रेजेंट है। इसकी निस्बत अगर हम ये वाला मॉलिक्यूल देखें तो यहाँ पर देखें सी डबल ओ एच दोनों ऊपर है और एच दोनों जो है वो नीचे है, ठीक है, मतलब एक दूसरे के सामने सामने ऑपोजिट प्रेजेंट नहीं है, तो इसको हम कहते हैं सिस आइसोमर, ठीक है। अब अगर हम इस वाले मॉलिक्यूल को देखें तो ये जो है वो हमारे पास कहलाता है फ्यूमेरिक एसिड। जबकि अगर हम बात करें इस वाले मॉलिक्यूल की तो ये हमारे पास है सिस आइसोमर, और सिस आइसोमर वाले मॉलिक्यूल को हमने क्या कहा, मैलिक एसिड, ठीक है, ये फ्यूमेरिक एसिड और ये मैलिक एसिड। अब इन दोनों में फ़र्क देखें, जो फ्यूमेरिक एसिड है ना ये हमारे मेटाबोलाइट इंटरमीडिएट होता है, यानी कि मेटाबॉलिज्म में हमारे यूज़ बॉडी के अंदर यूज़ हो रहा होता है रिएक्शंस में, और उसका एक इंटरमीडिएट है, ठीक है, असेंशियल है, ये बहुत ज़रूरी है, ठीक है। और अगर हम बात करें मैलिक एसिड की तो मैलिक एसिड जो है ये एक टॉक्सिक इरिटेंट है, हमारे टिश्यूज़ के लिए जो है ये नुकसानदेह है। अब आप देखें कि सिस और ट्रांस यानी कि इनके मॉलिक्यूल्स की अरेंजमेंट की वजह से इनके नाम भी चेंज हो गए और इनकी प्रॉपर्टीज़ या इनके फ़ायदा पहुंचाना और नुकसान पहुंचाना, देखें सेम चीज़ है, मॉलिक्यूलर फार्मूला सेम है, सिर्फ अरेंजमेंट की वजह से ये जो है वो हमारे लिए फ़ायदेमंद है, जबकि इसकी अगर हम बात करें तो ये हमारे लिए टॉक्सिक है। इसका मेल्टिंग पॉइंट अगर हम देखें फ्यूमेरिक एसिड का जो एक ट्रांस आइसोमर है उसका होता है 287 डिग्री सेंटीग्रेड, जबकि अगर हम इसके मेल्टिंग पॉइंट की बात करें तो वो इसकी निस्बत बहुत कम होता है, जिसे हम कहते हैं 138 डिग्री सेंटीग्रेड, ठीक है। तो नेक्स्ट हम ये हमारे पास होगा Stereoisomers के कुछ की पॉइंट्स जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और इनमें से शॉर्ट क्वेश्चन भी आ सकता है। नेक्स्ट हम बात करते हैं हमारे सेकंड टाइप ऑफ आइसोमर की जो है Constitutional Isomer. Constitutional Isomer में बेसिक कॉन्सेप्ट इतना कोई आ, मुश्किल नहीं है, बिल्कुल सिंपल सी चीज़ है। इसमें क्या है कि compounds that have same molecular formula but different connectivity. इसका क्या मतलब है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है लेकिन एटम जो है वो कहीं और कनेक्ट हुआ होता है। अब ये आपको इस तरह बात समझ नहीं आएगी, हम इसकी एग्जांपल देखते हैं एक। इसकी एग्जांपल में हमारे पास है मॉलिक्यूलर फार्मूला एक हमें दिया हुआ है C two H six and O, ठीक है, सी टू एच सिक्स ओ। अब अगर हम स्ट्रक्चर देखें तो स्ट्रक्चर ये मॉलिक्यूलर फार्मूला देख के ना हम दो स्ट्रक्चर्स बना सकते हैं। एक तो ये वाला C H three C H two O H, O H है तो मतलब अल्कोहल है और दो कार्बन है तो मतलब एथेनॉल बन रहा है, ठीक है। तो एथेनॉल बन सकता है एक तो इसी फॉर्मूले से, और इसी फॉर्मूले से ईथर भी बन सकता है। ईथर कैसे, C H three O C H three, इसको हम कहते हैं ईथर। तो ये हमारे पास बन गया डाई मिथाइल ईथर। तो फार्मूला, मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम था, लेकिन इससे हमारे पास दो स्ट्रक्चर्स जो हैं वो बने, एक हमारे पास बना अल्कोहल और दूसरा हमारे पास बना ईथर, ठीक है। तो मतलब Constitutional Isomers में क्या होता है कि मॉलिक्यूलर फार्मूला तो सेम होता है लेकिन कनेक्टिविटी डिफरेंट होती है। अब देखें यहाँ पर ओ एच जो है वो मतलब ऑक्सीजन जो है वो एच के साथ प्रेजेंट है, यानी in the form of hydroxyl group. जबकि यहाँ की बात करें तो हाइड्रोजन जो है वो इधर प्रेजेंट है और ऑक्सीजन दरमियान में, जबकि अगर आप कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को काउंट करें तो ये इक्वली बनते हैं, ठीक है। तो ऐसी टाइप को हम कहते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल आइसोमर। और इसमें एन स्ट्रक्चर्स और आइसो स्ट्रक्चर्स भी ऐड हो सकते हैं। जैसे मैंने एथेनॉल और ईथर की एग्जांपल दी है, इसी तरह आप देखेंगे ना एक चेन है, एक चेन की फॉर्म में आप एक फार्मूला लिखेंगे तो वो और स्ट्रक्चर होगा, और अगर आप उसको आइसो की फॉर्म में यानी उस किसी एक के साथ यहाँ से एक कार्बन कम करके किसी एक के साथ कनेक्ट करेंगे तो वो आइसो स्ट्रक्चर बन जाएगा। तो एन और आइसो स्ट्रक्चर्स भी जो है वो Constitutional Isomers के अंडर आते हैं। इसके बाद हमारे पास एक लास्ट चीज़ बची है जो है रोडोप्सिन। रोडोप्सिन के बारे में क्या कॉन्सेप्ट है? रोडोप्सिन जो है वो एक मॉलिक्यूल है जो हमारी आइज़ में प्रेजेंट होता है, जिनकी वजह से हम नाइट में देख सकते हैं, ठीक है। मतलब रात के टाइम हम देख सकते हैं, हमारी आइज़ में एक कंपोनेंट कह सकते हैं हम प्रेजेंट होता है जिसको हम कहते हैं रोडोप्सिन। रोडोप्सिन जो है ये क्या करता है कि ये जब हमारी आंख में लाइट पड़ती है ना रात के टाइम में, जब हमारी आंख में लाइट पड़ती है तो रोडोप्सिन जो है ये सिस रोडोप्सिन से सिस कंपोनेंट से जो है वो ट्रांस में चेंज होता है, और इससे क्या होता है कि हम लाइट का सोर्स देख पाते हैं, यानी हम पता लग जाता है कि लाइट कहाँ से आ रही है, और अगर लाइट आ रही है तो हमें ऑब्जेक्ट्स नज़र आ रहे हैं। तो क्या है कि रोडोप्सिन की मदद से हम देख सकते हैं। तो इसमें मेजर बस एक यही चीज़ थी कि हो सकता है इसमें आइज़ से रिलेटेड पूछ लें कि मतलब कौन सा कंपोनेंट होता है जो आइज़ में प्रेजेंट होता है जिनकी वजह से हम देख सकते हैं नाइट टाइम में, तो वो होता है रोडोप्सिन। होप सो आपको इस कंसेप्ट की समझ आई होगी। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे chirality in our next lecture. Thank you so much.